Radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो। मैं Kiran Kumari, associate professor, home science department, Ranchi women's college, Ranchi. मेरा आज का टॉपिक है बैक्टीरियोलॉजी, जीवाणु विज्ञान। यह टॉपिक बीए और एमए दोनों ही के स्टूडेंट्स के लिए अत्यंत ही उपयोगी है। इसकी शुरुआत मैं जीवाणु विज्ञान के इतिहास से करना चाहूँगी, अर्थात हिस्ट्री ऑफ बैक्टीरिया से इसकी शुरुआत मैं करने जा रही हूँ। बैक्टीरिया वस्तुतः सूक्ष्म जीव है जो सर्वव्यापी होते हैं, अर्थात ये पृथ्वी पर जल एवं वायु सभी जगह पाए जाते हैं। जीवाणु की खोज सर्वप्रथम हॉलैंड निवासी ल्यूवेनहॉक ने सन सोलह सौ तिरासी में की थी। ल्यूवेनहॉक ने एक विकसित माइक्रोस्कोप बनाया और उसकी सहायता से सर्वप्रथम जीवाणुओं को देखा और यह भी सिद्ध कर दिया कि जानवरों में होने वाला एंथ्रेक्स रोग एक विशेष प्रकार के जीवाणु से होता है। इसके लगभग 200 वर्षों बाद फ्रेंच वैज्ञानिक लुई पाश्चर ने 1876 में यह सिद्ध किया कि कई भयंकर रोग जीवाणु के माध्यम से होते हैं, जैसे हाइड्रोफोबिया। उन्होंने यह भी सिद्ध किया कि फर्मेंटेशन तथा किसी भी प्रकार की सड़न का मूल कारण जीवाणु है। इसी प्रकार जर्मन वैज्ञानिक रॉबर्ट कोच ने सन 1864 में यह पता लगाया कि टीबी, कॉलरा इत्यादि रोगों का कारण भी बैक्टीरिया ही है। 1874 में हैंसन ने कुष्ठ रोग का बैक्टीरिया से संबंध स्थापित किया। तब से अनेक वैज्ञानिकों ने इस संबंध में शोध कार्य किए और अपनी खोज से विज्ञान के शाखा को नई दिशा प्रदान की। बैक्टीरिया वस्तुतः एक यूनिसेलुलर अर्थात एक कोशीय सूक्ष्म जीव है जो नेकेड आई से नहीं देखा जा सकता है। यूनिसेलुलर मतलब यह एक सेल से निर्मित होता है। पोषण के प्रकृति के आधार पर इसे अनेक वर्गों में बांटा गया है। पहले इसके क्लासिफिकेशन में अगर हम जाते हैं तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन एक इंपॉर्टेंट बेसिस है, उसके आधार पर क्लासिफाई किया गया है। और पोषण के आधार पर इसको हम सैप्रोफाइट, पैरासाइट, ऑटोट्रॉफिक और सिम्बायोटिक बैक्टीरिया के नाम से ये जाने जाते हैं। सैप्रोफाइटिक बैक्टीरिया वे बैक्टीरिया हैं जो अपने पोषण की प्राप्ति के लिए मृत जीवों अर्थात सड़े गले भोज्य पदार्थों पर निर्भर करते हैं, इसलिए इन्हें मृतोपजीवी भी कहा जाता है। पैरासाइटिक या परजीवी बैक्टीरिया वे हैं जो अपने पोषण की प्राप्ति के लिए जीवों पर आश्रित रहते हैं। ये जीव मनुष्य, पशु अथवा पौधे कुछ भी हो सकते हैं। जिस पशु अथवा पौधों पर ये जीवाणु निवास करते हैं अथवा पनपते हैं उसे हम होस्ट या पोषिता कहते हैं। ये जीवाणु होस्ट से पोषण प्राप्त करने के साथ साथ उनमें विष उत्पन्न कर हानि पहुंचाते हैं।
तीसरे प्रकार के जीवाणु वे हैं जिन्हें हम ऑटोट्रॉफिक या स्वजीवी कहते हैं। ये बैक्टीरिया नाइट्रोजन, सल्फर, आयरन इत्यादि का रासायनिक संश्लेषण के द्वारा कार्बनिक पदार्थ में बदल देते हैं और इस प्रकार से अपना भोजन स्वयं निर्माण करते हैं। चौथे प्रकार के अंतर्गत वे बैक्टीरिया आते हैं जो अपने पोषण की प्राप्ति के लिए होस्ट अथवा पोषिता पर निर्भर तो करते हैं, किंतु पैरासाइट की तरह उनका कोई नुकसान नहीं करते हैं, अपितु कई बार लाभ ही पहुंचाते हैं। अतः इसे हम सहजीवी या सिम्बायोटिक बैक्टीरिया कहते हैं। जीवाणुओं को प्राणी अथवा वनस्पति जगत में स्थान के संबंध में शुरू से ही मतभेद रहा है। गतिशील होने के कारण कई वैज्ञानिक इसे प्राणी जगत का जीव मानते हैं, जबकि इसकी कोशिका की संरचना प्लांट सेल से मेल खाती है, अतः इसे वनस्पति जगत का सदस्य स्वीकार कर लिया गया है। वस्तुतः इसके बैक्टीरिया में सेल वॉल पाया जाता है, जिसके कारण इसको प्लांट सेल का सदस्य माना गया है, किंतु इसमें क्लोरोफिल की उपस्थिति नहीं होती है। आकार और आकृति के आधार पर भी बैक्टीरिया का नामकरण किया गया है। जैसे गोल आकृति के बैक्टीरिया कॉकस कहलाते हैं, इसी प्रकार से छड़ की आकृति या बेलनाकार आकृति के बैक्टीरिया बैसिलस कहलाते हैं। कॉमा की आकृति वाले बैक्टीरिया वाइब्रियो तथा सर्पाकार आकृति वाले बैक्टीरिया स्पाइरुलम कहलाते हैं। टीबी बैक्टीरिया द्वारा उत्पन्न एक प्रमुख रोग है जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया के द्वारा होता है। इसी प्रकार से टाइफॉइड, डिप्थीरिया, निमोनिया, कॉलेरा इत्यादि अनेकानेक संक्रामक रोग हैं जो बैक्टीरिया द्वारा हमारे शरीर में उत्पन्न होते हैं। अलग-अलग आकृति के अलावा ये अलग-अलग माप के भी होते हैं। इनका आकार मापने के लिए जिस इकाई का प्रयोग किया जाता है उसे माइक्रॉन या म्यू कहा जाता है। एक माइक्रॉन एक बटा एक हज़ार मिलीमीटर अर्थात एक मिलीमीटर का एक हज़ारवां भाग होता है। इसका आकार पॉइंट जीरो फाइव माइक्रॉन से दस माइक्रॉन तक होता है। बैक्टीरिया लाभदायक और हानिकारक दोनों प्रकार के होते हैं, जिन्हें हम पैथोजेनिक और नॉन पैथोजेनिक कहते हैं। हानिकारक बैक्टीरिया से मनुष्य को कई प्रकार के रोग होते हैं, जबकि लाभदायक बैक्टीरिया वे हैं जो मनुष्य को लाभ पहुंचाते हैं। अमोनीफाइंग तथा नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया भूमि की उर्वरा शक्ति को बढ़ाते हैं। अमोनीफाइंग बैक्टीरिया सड़ी गली वस्तुओं तथा मृत प्राणियों के शरीर में संचित प्रोटीन को अमोनिया में बदल देते हैं। इस अमोनिया से अमोनियम कार्बोनेट बनता है। इसके बाद नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया अमोनियम कार्बोनेट को नाइट्राइट में बदल देता है। नाइट्राइट की मात्रा में वृद्धि होने से भूमि की उर्वरा शक्ति बढ़ जाती है। इसी प्रकार से एजोबैक्टर, राइजोबियम इत्यादि बैक्टीरिया वायुमंडल से नाइट्रोजन अवशोषित करके भूमि में मिला देते हैं, जिसे लेग्यूमिनस प्लांट प्रोटीन का निर्माण करते हैं। इसी प्रकार से दूध से दही बनाने में, जूट व लिनन तैयार करने में, चाय पत्ती तैयार करने में इत्यादि इस तरह के अनेकानेक जगहों पर बैक्टीरिया का महत्वपूर्ण योगदान होता है। बैक्टीरिया में ताप सहने की असीम क्षमता पाई जाती है। प्रायः सभी बैक्टीरिया की वृद्धि के दृष्टिकोण से बॉडी टेम्परेचर बहुत उपयुक्त माना जाता है। 40 डिग्री सेंटीग्रेड के तापक्रम के ऊपर इसकी वृद्धि में एक प्रत्यक्ष कमी आ जाती है। 45 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास इसकी एक्टिविटी लगभग सीज हो जाती है। 60 डिग्री सेंटीग्रेड के तापक्रम पर नॉन स्पोरिंग बैक्टीरिया मर जाते हैं, किंतु इतना अवश्य है कि इस तापक्रम पर अलग-अलग बैक्टीरिया को मापने में लगने वाले समय में पर्याप्त अंतर हो सकता है। इसके अलावा बहुत से बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो एक्सट्रीम कोल्ड अर्थात ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर भी नहीं मरते हैं, सिर्फ उनकी एक्टिविटी सीज हो जाती है। यही कारण है कि फ्रिज में रखी सब्जियां ज़्यादा लंबे समय तक ताज़ी बनी रहती है, क्योंकि वहाँ बैक्टीरियल एक्टिविटी मिनिमम होती है। 45 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम के ऊपर भी अपनी क्रिया करते हैं। कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो 45 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम के ऊपर भी अपनी क्रिया करते हैं, उसे हम थर्मोफाइल्स कहते हैं। इसी प्रकार से 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच जो बैक्टीरिया एक्टिव रहते हैं उन्हें हम मीजोफाइल्स कहते हैं तथा जो बैक्टीरिया 20 डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे क्रियाशील हैं वे साइक्रोफाइल्स कहलाते हैं। ऐसे भी बैक्टीरिया होते हैं जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी जिंदा रहते हैं, इन्हें हम एनारोबिक बैक्टीरिया कहते हैं। बैक्टीरिया में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, इसमें नर और मादा का भेद नहीं पाया जाता है। मुख्यतः बाइनरी फिशन के द्वारा ये अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं। अतः उपर्युक्त विवरण से स्पष्ट है कि बैक्टीरिया हमारे लिए अनेकानेक रोगों के कारक होने के साथ-साथ हमें लाभ भी पहुंचाने का काम करते हैं, अर्थात ये हमारे मित्र भी हैं और शत्रु भी। धन्यवाद।